Hello guys, my YouTube channel medico adda पर आपका स्वागत है। गाइस, आज मैं जो राजस्थान के आयुष काउंसलिंग है उसके registration के बारे में आपसे बात करने वाला हूं कि उसका registration आपको कैसे करना है, उसके step by step मैं इस video में बताने वाला हूं। एंड आपको कौन-कौन से जो डॉक्यूमेंट है उसको अपलोड करना है, एंड जो BAMS college है 2020 में उनकी फ़ी स्ट्रक्चर क्या है, इन सब के बारे में इस video में हम बात करने वाले हैं। तो गाइस, यदि आप भी rajasthan ayush counseling 2020 में पार्टिसिपेट कर रहे हो तो video आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए video को बिल्कुल भी स्किप ना करें और video को एंड तक देखें। एंड जो हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें। ओके गाइस, स्टार्ट करते हैं video को, देखते रहे medicoadda channel.
मैं इस video में आपको पता है कि जो राजस्थान की आयुष काउंसलिंग 2020 है उसके registration के बारे में step by step बताने वाला हूँ, तो इसलिए गाइस video को बिल्कुल भी स्किप ना करें, video को एंड तक देखें। तो सबसे पहले आपको जैसे ऑफिशियल वेबसाइट ओपन करोगे तो आपके पास ऐसा होम पेज, अ, खुल के आएगा। उसके बाद में यहाँ से जो न्यू registration है इस पर यहाँ पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद यहाँ से जो डिक्लेरेशन आएगा इस पर टिक करना एंड इसको कंटिन्यू कर देना। कंटिन्यू करने के बाद आपके पास ऐसा फॉर्म आएगा, इस फॉर्म को फिल करना है। जैसे सेलेक्ट एग्जाम यहाँ से यूजी कर देना। उसके बाद में यहाँ से, अ, जो सेलेक्ट एंट्रेंस एग्जाम यानी कि नीट, एंड उसके बाद में आपके नीट रोल नंबर फिल करना है। यहाँ से ईमेल आईडी फिल कर देना, आपके मोबाइल नंबर फिल करना, यानी आज पासवर्ड जो है उसको फिल करके कैप्चा फिल करके इसको यानी कि सबमिट कर देना। सबमिट करने के बाद क्या आएगा उसके बारे में हम बात करते हैं। तो गाइस, उसको सबमिट करने के बाद आपके पास ऐसा पेज, अ, खुल के आएगा। इस पेज में आपका, अ, जो ईमेल आईडी है उस पर एन के registration नंबर गया है, उस registration नंबर को यहाँ पर फिल करके पासवर्ड फिल करके एंड सिक्योरिटी कोड फिल करके इसको लॉगिन कर देना। लॉगिन करने के बाद आपके जो फ़ोन है उस पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को फिल करना। तो गाइस, आपके फ़ोन में ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को फिल करके यहाँ से इसको सबमिट कर देना। सबमिट करने के बाद क्या आता है उसके बारे में हम बात करते हैं। ओटीपी को सबमिट करने के बाद भी आपके पास ऐसी पर्सनल डिटेल, डिटेल आती है जिसको आपको फिल करना है। Candidate name, father name, mother name, select gender, are you Rajasthan bonafide resident, select state quota, select category and Indian. तो इसको आपको फिल करके इसको सेव एंड कंटिन्यू कर देना। इसके बाद में क्या पेज आएगा उसके बारे में हम बात करते हैं। इसके बाद ऐसा आपके पास पेज आएगा। इस पेज में आपको सेलेक्ट टेंथ बोर्ड आपने कहाँ से की है उसके स्कूल का नेम, उसके बाद ट्वेल्थ बोर्ड, सेलेक्ट बोर्ड, स्कूल का नेम, उसके बाद में आपको जो टेंथ क्लास की है उसके कहाँ से की है उसके स्टेट का नाम, ट्वेल्थ क्लास कहाँ से की है उसके स्टेट का नाम, और इसको उर्दू है तो आपको एस कर देना, नहीं है तो आपको नो कर देना। उसके बाद में ट्वेल्थ क्लास की बात करते हैं।
ट्वेल्थ क्लास के आपको physics, chemistry, biology and English के जो नंबर है उसको फिल करना और इसको सेव एंड कंटिन्यू करना। इसको सेव एंड कंटिन्यू करने के बाद आपको जो, जो डॉक्यूमेंट है उसको अपलोड करना है। तो कौन-कौन से जो डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं वो इसके video के एंड में बताऊंगा, इसलिए video को बिल्कुल भी स्किप ना करें और video को एंड तक देखें। उसके पहले हम बात करेंगे कि जो बी एम एस कॉलेज है उन कॉलेज की फ़ीस कितनी है। तो guys video को देखते रहे, video को बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो हम बात कर रहे थे कि कॉलेज की फ़ीस कितनी है। जो आयुर्वेद कॉलेज, जो प्राइवेट कॉलेज है, उनकी जो पर ईयर की जो फ़ीस है वो दो लाख होती है। एंड यूनिवर्सिटी जो जोधपुर है उसकी जो फ़ीस है वो नब्बे हज़ार है। एंड गवर्नमेंट कॉलेज जो एम एम आयुर्वेद कॉलेज जो उदयपुर में है, इसकी जो फ़ीस है वो गवर्नमेंट ही तय करती है, ज़्यादा फीस नहीं इसकी, तीन हज़ार से पाँच हज़ार के बीच में है। एंड होम्योपैथिक कॉलेज जो बी एच एम एस है, इसकी प्राइवेट कॉलेज की जो फ़ीस है वो वन लाख तीस हज़ार के समथिंग है। And university college of Unani जो टोंक में है, ये गवर्नमेंट कॉलेज है और इसकी फ़ीस जो है वो नब्बे हज़ार है। एंड बाकी जितने भी यूनानी प्राइवेट कॉलेज है उनकी फ़ीस एक लाख तीस हज़ार पर ईयर है। एंड जो बी एन वाई एस उन कॉलेज की जो फ़ीस है वो नब्बे हज़ार पर ईयर है। तो गाइस ये थी फ़ीस। इसके बाद हम बात करते हैं कि आपको जो registration किया है उसमें कौन-कौन से जो डॉक्यूमेंट है वो अपलोड करने हैं। ओके गाइस, तो उन डॉक्यूमेंट के बारे में बात करते हैं। तो गाइस जैसे ही आप यानी कि स्टेप फर्स्ट कंप्लीट कर लोगे, आपका जैसे registration होगा तो उसके बाद में आपका जो नेक्स्ट स्टेप आएगा वो डॉक्यूमेंट का आएगा। तो जो डॉक्यूमेंट आपको कौन-कौन से अपलोड करने हैं वो देख सकते हैं। आपका जो रिसेंटली कलर फोटो होना चाहिए और आपके सिग्नेचर, आपका NEET admit card, NEET score card, आपका यानी कि टेंथ मार्कशीट या बर्थ सर्टिफिकेट होना चाहिए, ट्वेल्थ मार्कशीट, डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए, रिजर्वेशन प्रूफ यानी कि आप S C S T category में हो, ई डब्ल्यू एस तो उसका यानी कि रिजर्वेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए, एंड यदि पी एच हो तो पी एच सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो ये इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है जो आपको registration के टाइम पे यानी कि अपलोड करने हैं। तो गाइस यदि ये डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है तो जल्दी से इनको बनवा लो। और इसके बाद में बात करते हैं जो आपकी सेकंड स्टेप आएगी, उसके बाद में आपकी थर्ड स्टेप और फोर्थ स्टेप जहाँ पर आपको चॉइस फिलिंग करनी है। चॉइस फिलिंग के टाइम पर आपको काउंसलिंग फीस जो है वो यानी कि पच्चीस हज़ार है, वो आपको जमा करनी है। ओके गाइस, आप नेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड किसी से भी इसको जमा कर सकते हैं। तो गाइस I hope ये video आपको पसंद आया होगा। तो पसंद आया तो लाइक करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट के पास शेयर करें ताकि उनको भी पता लगे कि यानी कि registration कैसे करना है। एंड गाइस मैंने अपने चैनल का यानी कि वो एक व्हाट्सएप ग्रुप बना रखा है, अगर आपको को भी वहाँ पर ऐड होना है तो कमेंट करके मुझे बोल दे, मैं आपको वहाँ पर ऐड कर दूँगा। एंड गाइस वहाँ पर आप किसी भी तरह का डाउट हो काउंसलिंग से रिलेटेड तो आप वहाँ पर उस ग्रुप पर मुझसे पूछ सकते हैं। तो ओके गाइस, तो thank you and good bye, मिलते हैं नेक्स्ट video में।